बुकमते जी, हर चुनाओं में हम यह देखते हैं, घरीबी हो, घरीबी हटाओ, जैसे हुझे हर चुनाओं में बड़ा प्रॉमिनेंटली विपक्षी दल हो, या राजनेतिक दल हो, सभी उठाते हैं, जहां भारती जन्ता पार्टी गरीब कल्यार की यह जनाओं के नाम पर जन्ता में जा रही है, तो वहीं पर कॉंग्रेस एक जटके में गरीबी हटाने की बात कर रही है, आप इसको कैसे देखते हैं कि क्या वाकी लगता है एक जटके में जटके में जटके में जटके में जट ने पाई कॉंग्रेस च्छे दसक तक इस देश के अंदर च्छे दसक से दिक समय तक उनों ने देश के अंदर सासन किया और इन छे दसक से अधिक समय तक दादी से लेकर के पोते तक उसी नारे को लगा करके देश की जंता की आँखों में धूल जोंकने का कारे कर रहे हैं सही माईने में अगर देखा जाए तो गरीबी हटाने और गरीब कल्यानकारी योजनाओं को इमानदारी से प्रतेक तपके को चेहरा देख करके नहीं इमानदारी के साथ बिना बहे दभाओं के हर बैक्ति तक सासन की योजनाओं को गरीब कल्यानकारी योजनाओं को जन्धन एकाउंट से हो फ्री रासन की सुविदा हो पांच लाक रुपे की स्वास्ते बीमा का कबर हो घर घर में सोचाले बनाने का हो हर घर में नल देने का हो या फिर चार करोड परिवारों को मकान देने का हो अगर आप देखेंगे एक लंबी स्रिंखला है यह असी करोड लोग चार वर्स से लगातार फ्री में रासन की सुविदा का लाप राप्त कर रहे हैं पचास करोड घरों को पचास करोड लोगों को गरीब परिवारों को जंधन एकाउंट खोले गए यानि आज़ादी के सत्तर वर्सों तक देश के अंदर सबसे अधिक समय तक कॉंग्रेस और उसके सहयोगी दलों ने सासन किया लेकिन ताजूप पचास करोड परिवार ऐसे थे जिनके पास अपने एकाउंट नहीं थे चार करोड से धिक परिवार ऐसे थे जिनके पास अपना आवास नहीं था 60 करोड परिवार ऐसे थे जिनके पास अपचार के लिए संसादन नहीं थे दवा के लिए पैसा नहीं था धाई करोड परिवार ऐसे थे जिनके घर में बिजली नहीं जल पाई थी आजादी के बाद भी दस करोड से धिक परिवार ऐसे थे जिनके पास रोसोई के गैस के कनेक्शन नहीं थे इतने लोग अगर कॉंग्रेस के कुशासन के कारण देश के अंदर बंचित थे तो इसका दोसी कोई और नहीं कॉंग्रेस और उसके साथ के सयोगी हैं उसके पाटनर है जिन्होंने देश की जनता जनारदन को बदहाल लखा नारा देते रहे और इनके समय में जब कॉंग्रेस का इपरिवार सुपर पी-एम बना हुआ था डॉक्टर मन मोहन सिंग जी देश के पधान मंतरी थे उन्होंने किसके सारे पर कहा था कि देश के संसादनों पर पहला दिकार मुसल्मानों का है आप देश को मुसल्मान और गहरे मुसल्मान के नाम पर अलपसंक्यक और बहसंक्यक के नाम पर बाटना चाहते है ये देश 1947 में एक विभाजन की तरास्थी को देखा है तो इस देश को आभार वेक्ट करना चाहिए बिधान मंतरी मोदी जी का जिनके कारण पिसले दस वर्सों में पचीस करोड लोग गरीबी रेखा से उभरे हैं खुसाल जीवन जी रहे हैं 80 करोड लोगों को फ्री में रासन की सुवधा का लाप परप्त हो रहा है 60 करोड लोगों को आयुस्मान भारत में पांस लाग रुपे की स्वास्त बीमा का कबर मिल ला है 50 करोड लोगों के जंदन एकाउंट खुल करके दलाली और कमिसन खोरी बंद 12 करोड किसानों को किसान सम्मान निधी का लाप 10 करोड गरीबों के घर में उज्जुला योजना के रुस्वई कैस के सिलेंडर कनेक्शन पहुँच गए 4 करोड गरीबों के मकान बन गए और अगले 5 वर्सिक ले 3 करोड ने लोगों को मकान देने का अस्वासन भी भारतिय जंता पार्टी ने अपने संकल पत्र में किया है धाई करोड परिवारों ने जिनने कभी बिजली नहीं देखी थी उनके घरों में बिजली पहुँच गई हर घर नलकी उसना साकार हो रही है बारा करोड गरीबों के सोचाले बन गए वास्तों में बिना भेद्वाओ के सबका साथ सबका विकास सबका विस्वास और सबका प्रियास कभी मोदी जी ने ये नहीं कहा कि मैंने किया उन्होंने कहे तो सबका विश्वास है और सबका प्रियास है आज भी मोदी जी अपने चुनाव भाशन वे इस बात को कहते हैं जो सब कुछ मिला है इसका स्रे मुझे नहीं जनता जनारदन को है क्योंकि जंता जनार्दन ने अपने लोकतांत्रिक अधिकार की कीमत को समझाया अपने वोट को सही जगे दिया तो उसका लाप सही तरीके से मिला है लेकिन कॉंग्रेस, समाजवादी पार्टी और इंडी गड़वंदन विभाजनकारी राजनीती करके देश के साथ धोका कर रहा है, गड़दारी कर रहा है इनको जब भी उसर मिला इन्होंने रास्तिय हितों की अपूनी च्छती की है और गरीब कल्यानकारी योशनाव में ड़केती डालने का काम किया है कौन नहीं जानता समाजवादी पार्टी की सरकार की समय उत्तर प्रदेश के अंदर खाद्यान घोटाले होए थे दरजन भर जिलों में आज भी सीबियाई इनकोईरी चल लई है इन से जुड़ेवे लोग गरीबों का रासन हड़प कर जाते थे जब 2017 में मुझे प्रदेश में मुख्यमंत्री के रुप में दाहितों मिला था इस दोरान मैंने सुयम जब इस बात की जाँच कराई थी तीस लाग फेक रासन कार्ड पाए गए थे और फेक रासन कार्ड के नाम पे रासन निकलता था रासन की सुविधा गरीब को नहीं मिलती थी समाजवादी पार्टी के प्रदाजिकारी को मिलती थी या उनके द्वारा प्रस्रे प्राप्त माफिया ये सभी रासन हड़प जाते थे आज मैं कह सकता हूँ कि प्रदान मंत्री मोधी जी के करण ईपास मसीन 80,000 सदिक रासन कोटी की दुकान में लग गई डोर इस्टेब डिलिबरी हो रही वन इस्टेब डिलिबरी के माद्यम से फसे आई गोदाम से सीधे कोटेदार के दुकान में जी पीएस मैपिंग के माद्यम से खाद्यान पहुच रहा है और वहां से गरीब को सभी को ईवेइंग के माद्यम से एक एक उसकी मॉनिटरिंग होती है सही माइने में कहा जाए तो आजादी के बाद ये जो रिफॉर्म किया है पहली बार देश के अंदर पॉलिटिक्स आफ पर्फॉर्मेंस ये मोदी जी के करना आया है और इसका सरवादी कलाब गरीब को मिला है किसान को मिला है महलाओं को मिला है युवाओं को मिला है इसलिए इंडी गड़वंदन के किसी बहकावे में जनता जनारदन को नहीं आना चाहिए और किसी को नहीं आना चाहिए ये लोग परिवार के नाम पर भारत की राजनीती को अपने बपोती मान करके चले थे जाती विभाजन के नाम पर समाचिक बैमनस्टिता उन्होंने पैदा करने का प्रियास किया समाज में समाचिक न्याय को तार-तार करने का प्रियास किया समाचिक बैमनस सिता ये लोग पैदा करते हैं आपस में लडाते हैं वर्ग संगर्स किसलिए पैदा करते हैं ये देश, कॉंग्रेस और उसके सहयोगी इंडी गड़वंदन पहले चण की चुनाव संपन हुए है और मेरा नमान है कि अगले छे चणों में जो परिणाम आने वाले हैं या भी प्रधान मंतरी मोदी जी के नाम से उनके काम से जनता जनारदन का स्रीबाद भारतिय जनता पार्टी को प्राप्त होगा कोई संदे इसमें नहीं होना चाहिए और हम फुरी विश्वास के साथ जनता जनारदन का स्रीबाद से प्रधान मंतरी मोदी जी फिर एक बार मोदी सरकार के लक्षे को और अब की बार चार सो के लक्षे को प्राप्त करने में हम लोग सपल होंगे देखे यहाँ यहाँ एक बहुत खतरनाक प्रबड़ती है यह लोग गरीबी तो नहीं अड़ा पाए लेकिन जिनोंने अपनी मेहनत से मकान बनाये हैं जमीन का प्लोट लिया है माताओं ने बहनों ने अपने ले जिवर बनाये हैं कॉंग्रेस की कुद्रिश्टियब उस पर पड़ी भी है ये धार्मिक अस्थलों की संपत्य पर बहन बेटियों की माताओं की स्वयम की संपत्य पर और किसी ने अपनी मेहनत से अपनी परिश्रम से जो संपत्ति अर्जित की है उस पर अभे लोग डखेती डालने की कुछ से चेष्टा का प्रयास कर रहे हैं क्योंकि कॉंग्रेस की हमेशा से चाल रही है कि अजगर करेन चाकरी पंची करेन काज ये इस प्रविड़ती के लोग हैं कारे नहीं करना प्रिष्रम नहीं करना जन पैदा करने का प्रियास कर रहे हैं इस माववादी प्रिविर्टी को या देश कभी स्विकार नहीं करेगा ये भारत को अपूनी अच्छती पहुंचानी की कुछी चेश्टा है कॉंग्रेस का मेनिफेस्टों में जो इस प्रकार की बात कही गई है क्या कर रहे थे आप 60-65 वर्सों तक देश में सासन करने का उसर मिला था क्या कर रहे थे तब तो कुछ कर नहीं पाए गरीबी से तब तो देश वास्यों को भार नहीं पाए 2004 से 2014 के बीच में भी कॉंग्रेस के प्रधान मंत्री थे कॉंग्रेस पार्टी के प्रधान मंत्री थ वो पार्टी देश में सासन कर रही थे तब भी आप कुछ नहीं कर पाए और आज जब कारे हो रहा है तो आप देश की जंता को गुम्रा कर रहे है देश की जंता लोक तंत्र में जनारदन का सुरूप है वो कॉंग्रेस की विभजन कारी मानसिता को समस्ती है और उन्हें पार्टिकों की इस संपते पर डकैती डालने की छोट नहीं देगे गोरा कुरसे मुखे मंत्री योगी आदेतनाथ को आप सुन रहे थे जिन्होंने कॉंग्रेस की तमाम नीटियों को लेकर उन्होंने निशाना साधा है और वेपक्ष की तरफ से जो बयान बाजी की जा रही है उस से भी उन्होंने पलटबार किया है तो सीम का कॉंग्रेस पर हमला गरीमों को जुला योजना का लाब मिला है और परदान नंज्री मुदी की नीतियों से हर तब का